आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए अंडे से बनी एक ऐसी नई मज़ेदार दमदार रेसिपी जो कि आज से पहले आपने बना करके बिल्कुल भी नहीं खाई होगी। हालांकि आपने ऑमलेट, Egg Curry या भुर्जी तो बनाया होगा, लेकिन भाई ये वाली सब्जी नहीं बनाई होगी। और सच मानिए इतना गजब का टेस्ट है ना कि आप उंगलियां चाटते ही रह जाएंगे। तो चलिए वीडियो को करते हैं शुरू। नमस्कार, आप सभी का कांता के चैनल Taste of Indians में बहुत बहुत स्वागत है। तो भी जैसा कि आज हम बनाने वाले हैं अंडे से एकदम लाजवाब, टेस्टी, मज़ेदार और हेल्दी रेसिपी, वो भी एकदम नए तरीके की, ठीक है। तो उसके लिए सबसे पहले हम करेंगे मसाला बनाने की तैयारी। तो जैसे कि आप सामने देख रहे हैं, मैंने लिए यहाँ पर चार मीडियम साइज़ के प्याज और तीन टमाटर, ठीक है। आप चाहे तो इन्हें बारीक बारीक कट करके भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन भाई मैं करने वाली हूँ ग्राइंड। तो चलिए जी इन्हें कर लेते हैं पहले मोटा मोटा कट। और ये लीजिए जी झटपट से मैंने कर लिया कट और अब ले लिया मैंने ग्राइंडर जार, क्योंकि मैं करने लगी हूँ इन दोनों ही चीज़ों को एक साथ ग्राइंड। क्योंकि भाई इस तरीके से मसाला बनाने में ना केवल हमारा समय बचता है, बल्कि मसाला जो है इतना गजब का बनता है ना कि आप उंगलियां चाटते रह जाएंगे। और मसाला ही तो हर सब्जी की जान होती है, है ना। तो भाई देखिए हमने यहाँ पर ग्राइंडर जार में दोनों ही चीज़ों को कर लिया ऐड। और अब हम करेंगे कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट ऐड जो कि इस मसाले को बनाएंगे एकदम दमदार। तो भाई मैंने यहाँ पर ऐड किया चार लहसुन की कलियाँ, साथ में कुछ खड़े मसाले जिनमें कि मैंने लिए तेज पत्ता, दालचीनी के टुकड़े, आठ से दस काली मिर्चें, दो लौंग, आधा चम्मच जीरा और आधा चम्मच सौंफ। और सामने स्क्रीन में से भी आप नोट कर सकते हैं, यानी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो चलिए जी इन सारी चीज़ों को कर लेते हैं अच्छे से ग्राइंड। और ये देखिए जी हमने कर लिया फर्स्ट क्लास मसाला यहाँ पर ग्राइंड करके तैयार। तो चलिए चलते हैं गैस की तरफ। तो भाई अब मैं पैन में ऐड कर रही हूँ डेढ़ करछी रिफाइंड ऑयल। आप चाहे तो इसकी जगह सरसों का तेल भी ले सकते हैं, जो भी आपको खाना पसंद हो, ठीक है ना जी। और अब यहाँ पर हम तेल को होने देंगे अच्छे से गर्म। जैसे तेल गर्म हो जाएगा तो यहाँ पर हम ऐड कर लेंगे ग्राइंड किया हुआ अपना मज़ेदार मसाला। यहाँ पर देखिए हमें खड़े मसाले या फिर लहसुन अदरक कुछ भी ऐड करने की जरूरत नहीं पड़ी तेल में, है ना। तो इससे हमारा समय कितना बच गया। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर ऐड कर लेंगे कुछ पिसे मसाले, जिनमें कि मैं ले रही हूँ यहाँ पर आधा चम्मच नमक। और मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिएगा भाई। आधे चम्मच से कम लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच भर के धनिया पाउडर और लगभग एक चम्मच यह है छोले मसाला। और साथ में ऐड कर लिया कद्दूकस किया हुआ अदरक और यह है चिली फ्लेक्स। तो भाई चिली फ्लेक्स जो है वो ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो या आपको खाने पसंद हो तो आप ऐड कर लीजिएगा, वरना आप चाहे तो इसे स्किप कर सकते हैं, ठीक है ना जी। तो बस जी अब मीडियम टू हाई फ्लेम में हम इस मसाले को अच्छे से पेशेंस के साथ भुनने देंगे, क्योंकि भाई यहाँ पर हम प्याज और टमाटर दोनों को ही एक साथ भुन रहे हैं। अगर थोड़ा सा भी ठीक से ना भुना ना तो कच्चापन रह जाएगा, फिर मसाले में टेस्ट नहीं आएगा, ठीक है ना। तो देखिए जैसे यहाँ पर मसाला भुनने वाला है ऑलमोस्ट, तो मैं ऐड कर रही हूँ यहाँ पर दो चम्मच भर के ये है सॉल्टेड बटर।
इससे क्या होगा, ना केवल क्रीमी टेक्सचर होगा हमारी सब्जी का, बल्कि खाने में भी एकदम मज़ेदार बनेगी और हेल्दी भी बनेगी, है ना। और अगर आप स्किप करना चाहते हैं बटर को तो उसकी जगह डेढ़ की जगह दो करछी रिफाइंड ऑयल फिर लीजिएगा। तो जैसे मसाले ने तेल छोड़ना शुरू कर दिया तो हम ऐड कर रहे हैं यहाँ पर दो कटी हुई शिमला मिर्चें। तो भाई शिमला मिर्च ऐड करने से ना केवल सब्जी हमारी टेस्टी बनेगी बल्कि और भी ज़्यादा हेल्दी बनेगी, क्योंकि भाई जो अंडा होता है उसमें होता है प्रचुर मात्रा में प्रोटीन। ऐसे ही जो ये शिमला मिर्च होती है इनमें प्रचुर मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है, पता है। तो हमेशा मैं, मेरे घर में तो भी शिमला मिर्च हमेशा ही रहती है, यानी सातों के सातों दिन हमें बहुत पसंद है ये। भाई अपनी हड्डियों को मजबूत तो बनाना है। तो सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद अब हम फ्लेम को कर देंगे लो, और लो फ्लेम में अब ढक करके नेक्स्ट तीन चार मिनट तक इसे पकने देंगे ताकि जो शिमला मिर्चें हैं वो हो जाएं थोड़ी सी सॉफ्ट, ठीक है ना। इससे ज़्यादा नहीं, ओवर कुक बिल्कुल भी नहीं कीजिएगा। तो चलिए जी अब ढक करके इसे कुक होने देते हैं नेक्स्ट तीन चार मिनट के लिए। इस बीच हम कर लेते हैं अंडों की तैयारी। तो यहाँ पर आप जैसे कि देख सकते हैं मैंने लिए हैं छः बॉयल्ड एग्स, ठीक है, यानी छः उबले हुए अंडे मैंने लिए हैं। और अब हम क्या कर रहे हैं, मैंने ले लिए कद्दूकस, और कद्दूकस की हेल्प से हम सारे के सारे अंडों को अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे। तो देखिए इस शेप में आप करिएगा ना तो उससे क्या होगा, रेशे लंबे लंबे होंगे, ठीक है ना। तो ये देखिए जी सारे के सारे अंडों को हमने फर्स्ट क्लास कद्दूकस कर लिए। तो चलिए अब चलते हैं गैस की तरफ। तो ये देखिए जी यहाँ पर वाओ क्या लुक है सब्जी की, एकदम मजेदार है ना। तो भाई अब यहाँ पर जो शिमला मिर्चें हैं वो तीन से चार मिनट लो फ्लेम में ही कुक होने से हो गई हैं एकदम मस्त, यानी सौगी सौगी, यानी कि सॉफ्ट, ठीक है। तो हम क्या कर लेंगे, जो हमने कद्दूकस किए हुआ सारे के सारे अंडे हैं वो कर लेंगे ऐड। एकदम मैं सिंपल रेसिपी आपको शेयर कर रही हूँ, मेरी कोशिश यही होती है कि मैं सिंपल वे में आपके साथ रेसिपी शेयर करूँ, दूसरा ऐसी हो जो कि खाने में टेस्टी भी हो और साथ में हेल्दी भी हो भाई, और बनाना भी आसान हो भाई, अगर आप बनाना चाहे तो इजीली बना सकें। तो भाई अब हम क्या करेंगे, सारी चीज़ों को अच्छे से कर लेंगे मिक्स, और ध्यान रखेंगे कि फ्लेम लो था तो लो ही रहेगा, क्योंकि यहाँ पर सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो ऑलमोस्ट कुकड हैं। हमें सिर्फ क्या करना है, अंडों को अच्छे से सब्जी के अंदर कुक करना है लो फ्लेम में नेक्स्ट तीन से चार मिनट के लिए। वो किस लिए, ताकि अंडों की जो खुशबू है ना ये सारी की सारी शिमला मिर्च और मसाले के अंदर अच्छे से रम जाए, यानी मिक्स हो जाए। और ये देखिए जी वाओ सब्जी का फाइनल लुक एकदम मज़ेदार और लग रहा ना एकदम गजब का। तो भाई सबसे पहले हम यहाँ पर अब गैस को कर लेंगे बंद, और मैं दिखाती हूँ आपको नज़दीक से। ये देखिए, अब चाहे इतने सिंपल तरीके से मैंने आपको रेसिपी शेयर की, आप चाहे तो लंच में बना करके खाइए या डिनर में। इन केस आप अंडे ब्रेकफास्ट में खाना भी पसंद करते हैं तब भी आप बना करके खा सकते हैं। सच मानिए ब्रेड के साथ भी ये सब्जी आप खाएंगे ना तो आपको आ जाएगा एकदम मज़ा।
है ना एकदम सिंपल रेसिपी। तो ये लीजिए जी, हमने झटपट से यहाँ पर अंडों से बनी एक नए तरीके की रेसिपी कर ली है आपके साथ शेयर, जो कि ना केवल देखने में इतनी ज़्यादा सुंदर है बल्कि भाई खाने में भी एकदम लाजवाब है और साथ में हेल्दी भी। और हाँ, अगर आपको लगता है कि मैंने कोई नई तरीके की रेसिपी सिंपल वे में आपके साथ शेयर की है सच में, तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके, अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। क्योंकि भाई मुझे अपने चैनल को ग्रो करने के लिए, जैसे कि मैं हर वीडियो में कहती हूँ कि आपके सपोर्ट की बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि भाई जब आपका साथ मिलेगा मुझे तभी तो हम लोग आगे बढ़ेंगे ना, यानी मैं नहीं आप भी, क्योंकि ये चैनल सिर्फ मेरा नहीं है, मैं तो रेसिपी बना रही हूँ लेकिन आपके लिए बना रही हूँ, आप देख रहे हैं तो ये आपका चैनल है।
और।
उम्मीद करती हूँ कि आप मेरी इस रिक्वेस्ट और फीलिंग को अच्छे से समझ पा रहे होंगे। सच मानिए मैं आपके सपोर्ट के बिना बिल्कुल भी आगे नहीं बढ़ सकती। तो चलिए जी, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई मज़ेदार रेसिपी के साथ। Thanks for watching.